नमस्कार आप देख रहे हैं स्टेन टुड़े मैं उनीशा आईए सबसे पहले रूबरो होते हैं हाडोती के ताजा हाल से बूंदी का जोगराज वतन बापसे के बाद पहुंचा जैपूर छे साल से था पाकस्तान जेल में बन रविबार को मिल सकेगा माता पिता से बैटी पर फ़क्तिया खसने से रोकना पड़ा भारी युवक और उसके परिजन निकी पीता और मा से मार पी पिडितपूर में कर चुका था पुलिस को शिकार कि वहीं बोली में सरकारी खरीद केंदर पर जुन्सों की तुलाई नहीं होने से नहराज किसानों ने किया हंगामा कई किसानों को लोटना पड़ा बेरंग और अब समाचा और विस्तार से बूंदी के जुगराज भील की छे साल पाकिस्तान की कराची जेल में गुजारने के बाद वतन वापसी हुई जुगराज शनिवार को जैपूर पहुंचा जहां से रविवार को वह अपने परिजनों के पास बूंदी आएगा जुगराज ने 29 अपरेल को बागा बोर्डर के रास्ते भारत वापसी की थी जुगराज के दिमागी हालत ठीक नहीं होने के कारण केंद्र सरकार ने बूंदे जिला प्रशासन के माध्यम से उसके परिजनों को सुचित कर उसे अमरत सर के रेड क्रोस आफिस में रखा था यहाँ उसे PCC ले जाया गया वहाँ उसकी मुलाकाद डिप्टी सीम सचिन पैलट से कराई जाने थी लेकिन तब तक पैलट चुनावी सभा के लिए निकल चुके थे ऐसे में उसे चेक अप के लिए सवाई मांट सिंग अस्पिताल ले जाया गया अब आवश्यक उप्चार के बाद जुगराज को रविवार को बूंदी लाया जाएगा उलेखनी है कि बूंदी के रामपूरिया गाउनिवासी जुगराज चवशपूर पैदल यात्रों के जथे के साथ रामदेवरा गया था मांसी क्रूप से विश्चिप्त जुगराज रास्ता भटक कर ट्रेंड से पाकिस्तान चला गया बगेर टिकेट पाई जाने पर पाकिस्तान में उसे दो माह की सजा दे कर छब बरसों तक कराचियु जेल में बंद रखा गया था गतवश 5 जून को डाबी ताना पुलिसों को उसके बारे में सूचना मिलने के बाद उसके वतन वापसे के प्रयाज शुरू हुए थे जो अब जाकर फली बूत हुए हैं कोटर शेहर के अनंच पूरा तना अलाका इस्तेत उडिया बस्ती में एक युवती पर युवक फप्तियां कस रहे थे युवती के पिता युवको को समझाने गए लेकिन उन्हें क्या पता था कि युवक उल्टा उन पर ही हमला कर देंगे युवती की मा और एक और व्यक्ती बीच बचाव करने गए तो उन पर भी हमला कर मार पीट की गई गाल पिता को उपचार के लिए न्यू मेडिकल कोलेस अस्पताल में भरती करा गया है पिता मुकेश पंकज ने बताया कि कुछ युवक उसकी पच्ची पर फप्तियां कस रहे थे जिस पर वह उनको समझाने गया लेकिन उन्होंने इस पर हमला कर दिया मुकेश ने एक दिन पूरिक अनंदपुरा तहाने में इन योकों के खिलाफ शिकायत की थी लेकिन पुलिस ने समय रहते कारिवाई नहीं की मयुपचार के दुरान मुकेश पुलिस कर्मियों को कोशता रहा और कहता रहा कि आपकी वज़े से मेरे साथ इस तरह का हाथसा हुआ है मेरे बच्ची को चेड़ने सब उसको मेंने समझाना चाहा तो उन्होंने मेरे सिर मेरा थी तो मेरे तंग शाने में जाजा रिपोट करा ही तो थाने वाले ने कोई मेरे पती साथ मार पीट की और उसकी माने बेटों ने पती ने और आज पड़ोस वालों ने सब ने क्या माम रहा है मेरे लड़की उसको डाटा समझाने गए तो उनने पीछे से आके मारा समय माधपूर जिले के बोली उपकन मुख्याले पर राजफेर द्वारा संचलत समर्तन मूली खरीत केंदर पर अववस्ताओं का आलम है ऐसे में शनिवार को दोपर तक तुलाई शुरू नहीं हो पाई समय पर जिन्सों की तुलाई शुरू नहीं होने से नाराज किसानों ने खरीत केंदर पर हंगामा कर दिया किसानों के मताबिक दो मही की खरीत के लिए आये मैसेज के बाद भी अभी तक जिन्सों की तुलाई नहीं हो पाई है ऐसे में धरती पूतर दिन बर अपनी फसल के साथ तपती धूप में इंतजार कर बेरंग लोट रहे हैं मसलन किसानों को किराय के दोहरी मार जेलनी पड़ रही है सूतरों के मताबिक मजदूरों और ठेकेदारों में समनवी की कमी के चलते ही तुलाई शुरू नहीं हो सकी ऐसे में ठेकेदार के प्रतिनिकों मौके पर आकर किसानों से समझाईश करनी पड़ी सवे मादूपूर जिले के बहराउंडा कला तानाशेतर के पेपलेट गाउं में हाई वोल्टेज बिजली की लाइन का करंट लगनी से एक युवक की मोथ हो गई चौनकारी की अनुसार विश्णु जाट मवेश्यों के लिए अपने मकान की पिछवाडे में बने घर में चारा भर रहा था जोहां नस्दीक से ही बिजली की हाई वोल्टेज लाइन कुजर रही थी चला डालने के दोरान गलती से विश्णु जाट का हाथ जूलती हुई बिजली के लाइन से टच हो गया जिसके चलते करंट लगने से वो बूरी तरह जूलस गया परिजनों को उसे तुरंद लेकर खंडार अस्पताल पहुंचे जहां चिकत्सों ने उसे मृत कोशित कर दिया पोलिस ने शाओ का पोल्स माटम करवा कर परिजनों को सुपोर्ट कर दिया है कोटर शेयर के बोरखेड़ा तनाशेत्र में एक युवक ने पतनी द्वारा छोड़ कर पियर जाने से दुखी होकर जहरीला पदार्थ खा लिया युवक ललित को अचेत अवस्ता में एमिस्पिताल में भरती कराया गया जहां शुकरवार देर रात उसकी मोध हो गई वहीं मृतक के परिजनों ने ललित के ससुराल पक्ष पर मारपीट कर प्रतारित करने का आरोप लगाया है परिजनों का कहना है कि ललित बार-बार पत्नी पीर जाने से परिशान था वहीं पतनी अक्सर मोबाईल पर काफी देर तक बात क्या करती थी और ललित के मना करने पर दोनों में जगड़ी होते थे पुलिस ने मृतक का पोस्ट मार्टम करवा कर शव परितनों को सौम दिया है और मामले के चांच की जा रही है पिर उसके बाज में एक बार फिर बुलाया उसको पर पता नहीं किया बात हुई पिर उसके बाज में उसने गर प्यागे कुछ एशी अरकत की जो पुटा के जवान अगर थाना लाके के थोड़ा बस्ती में घर पर अकेली मोजूद विकलांग वृदा के कपड़ों में आग लगने से गंबी रूप से जुलस गई परिजनों ने उसे में भरती कराया जो शनिवार को लाज के दोरान वृद्धा की मोथ हो गई जवान अगर थाना पुलिस ने पोस्ट माटम करवा कर शेव पर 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 अकेली थी इस दोरान शायद माचिस जलाने के दोरान कपड़ों में आग लग गई लेकिन विकलांग होने के कारण वह अपना बचाव नहीं कर सकी परिजन जब घर पहुंचे तो उन्हें घटना का पता लगा और पृद्धा को हस्पिटल लेकर गए पुलिस पलाल मामले को संदिग दुमानते हुए चार्च कर रही है महिला सीता भाई जिसके उमर 60 साल है वो शरीर से थोड़ी विकलांग थी और उसके बीड़ी पीने के भी आदत थी पलंग पर लेटे हुए बीड़ी पी रही थी इस तरह की जानकारी परिजनन दी है तो बीड़ी पीते वक्त माचिस के तिल्ली या बीड़ी बिस्तरों पर गिर गई और उससे बिस्तरों में आग लग गई और वो जल गई वो थोड़ी रिकलांग होने के वुझे सपना बचाओ नहीं कर पाई और ज्यादा जल गई परिजनन को लाकर के और एमबेस में भरती कराया इलाज के दोरान उसकी रात को मरती हो गई है बुंदी के दबलाना थाना लाके में जहरीला दाना डालकर रास्टी पक्षी मोर का शिकार करने का मामला सामनिया है इस मामले का ग्रामीनों को पता लगा तो उन्होंने मेज नदी के किनारे पड़े मोर के पंक वा कबूतर का शिकार करते हुए देखकर कंजर जाती के एक युवा को पकड़ कर पुलिस को सोपा वही घायल मोर को इलाज के लिए दबलाना पशु चिकित साले पहुँचाया वजुद नगर निगम कच्रे का मेनेजमेंट नहीं कर पा रहा है इसके कारण कच्रा डंपिंग यार्ड नानता का तीन किलोमेटर का शेत्र प्रदुशित होता जा रहा है वही स्वच भारत मेशन के तहत स्वस्ट गाइडलाइन है कि शहर से जो कच्रा निकल रहा है उसे करके नहीं रखा जाए और वगी करन करे उसे डंप करके नहीं रखा जाए और वगी करन करके उसका उप्योक करे फिलाल कोटा में कच्रा केवर्ड डंक किया जाता है सरसो, उडद और मूंग जैसी फसलों दापडा है जिदर देखो उधर बंपर आवक के कारण फसलों के धेर लगे हैं ऐसे में किसान जहां खाली जगर नजर आए वहाँ जिनसों को खाली करने को मजबूर है महीं करशियो पजमंडी में किसान टेक्टर ट्रोली लेकर पहुंच रहे हैं जिसे परिशानी का साम ना करना पड़ रहा है बंपर आवक होने के कारण किसानों का नंबर एक दो दिन में आता है जालरा पाटन करशियो पजमंडी बड़ी मंडियों में गिनी जाती है यहां जिले के कई गाउं से लोग अपनी फसल बेचनी के लिए आते हैं इस बार किसानों को गेहूं का उचित दाम नहीं मिल पा रहा है गेहूं के पसल गिली होने से भावो में आई गिरावट के चलते किसान 1500 से 1700 रुपे क्विंटल में बेचने को मजबूर है बढ़े के हुए तो थारए सोला सुरुपे का आपका मला पुरा मंदी में जगे नहीं पे रखने हैं अब मन्दी में जगे रखने हैं यह क्यों रेट मिल रहे हैं यह निए कम नहीं है? कहीं मिलना चीह लगवक? 16-17 में चीह है रेट के मिलरी है मतलब आजी लपक का भॉच के भॉच आवा के इसलिए है? लपक के जाने आवा का अभगा और लपक के जाने वावा का भॉच आप पही जाल रहे है? तबरेश आपमे चीहा है क्यों क्या है यह था यह रहता बढ़य कि अब करें है। वाइन दो भिए पर फैसरी निट्एब्फार्श निया घ्रीम शेयरो einem ट्रीम करकेश प्रभा, सब कमें देने ही.. उम्मित किया थी कितने रुपई बिलना जाना चीय है किया सोच के बेसी गयोंगे कितने रुपई माना चीय है हमसा 2,080 रग उना सट्रा सो तो आने चीये सट्रा सो अभी कम आई रेट शनी मावस्या कोटर शेहर में धून दाम से मनाई गई इस मोके पर अल सुबह की शद्दालों चरंदेओ के मंदिर में पहुंचे और तेल आधी चड़ाया इस मोके पर राम तलाय स्तित जगत मंदिर में चनी मावस्या बड़ी धूम दाम से मनाई गई सुबह चनी देओ की मंगला आर्ती हुई इसके बाद पंचामर्थ से विशेक किया गया वहीं शाम को मा आर्ती का यजन हुआ और सुंदरकान का पाट किया गया इसके लावा ग्यारा सो कचोरी और ग्यारा किलो इमर्ती का भोग भी लगाया एवं ट्रदालों को प्रसाथ वित्रण किया गया जगत माता मंदिर चनी मावस्या आज सुबह सबसे पहले पाच बज़े मंगला आर्ती की बाबा की ज़लवार जिला कारागरह की ग्यारा महिला बंदियों को योगिता उधमिता एवं विकास अंस्थान ने फंदरा दिवसी टेलरिंग एवं ब्यूटी पालर का प्रसिक्षन दिया जेल परिसर में शनिवार को प्रसिक्षन के समापन का समारो हुआ जिसमें जिला एवं सेशन न्यायदिष राजिंतर कुमार चोधरी मुख्य अतिती के रूप में शामिल हुए वहीं जिला विदिक सिवा प्रादीकरन के सच्चिव बील चंदेल भी मोजुद रहे इस मोगे पर बंदी मनिशा ने सिलायो का डेमो दिया जबकि कृष्णा और अनिता मीना नेपालर में आईबरू बनाने का डेमो दिया अतितियों ने प्रसिक्षन में भाग लेने वाली महिला बंदियों को प्रमान पत्र भी वित्रित किये वहीं योगिता उद्मिता एवं विकास संस्तान की सचीव प्रतिवा चोहान ने प्रसिक्षन और संस्तान के बारे में जानकारी दी इस मोगे पर जिला एवं सेशन नियाइदीश ने कारगरह का अन्रक्षन भी किया और बंदियों के समस्यां ही सुनी कुटशेर के एक नामे गिरामी बंसल कोचिंग संस्तान की करमचारी ने संस्तान के उपर जबरन परिशान करने का आरोप लगाया है करमचारी अनिल गोतम ने बताया कि उसे संस्तान निकालने के तयारी में जुटा है जबकि उसने लंबे समय तक अपनी सेवाएं दी है बिगड़ गई और वह संस्तान परिसार में ही गश्का कर गिर गया फिलालों से अफचार के लिए न्यू मैडिकल कॉल इस्पिताल में भरती करा गया है मैं बंसर कोजिंग संस्तान से संपर्ख साधने पर कोई भी मीडिया से बात करने को तयार नहीं दिखा तो यह थी अब तक की विशेश खबरे जाने से पहले एक बाफिर से रूबरू होंगे खास हल्चलों से बुंदिका जोग्राज वतन बापसी के बाद पहुंचा जैपूर छे साल से था पाकस्तान जेल में बन रविबार को मिल सकेगा माता पिता से बेटी पर फ़क्तिया खसने से रोखना पड़ा भारी युवक और उसके परिजन ने की पीता और मा से मार पी पिडितपूर में कर चुका था पुलिस को शिकायर वहीं बोली में सरकारी खरीद केंदर पर जुन्सों की तुलाई नहीं होने से नहराज किसानों ने किया हंगामा कई किसानों को लोटना पड़ा बेरंग तो अब दीजे निशा को इजाजत S10 Today टीम की और से नमसकार